पुलिस ने इस प्रकरण में अग्यात पर मुकदमा दर्च कर जाच परताल शुरू कर दी है वही मरतक के परिवारी जनों ने पुलिस की का रिवाही पर उंगलियां उठाई है ग्राम अलिपुर निवासी समरपाल का पुत्र डॉक्टर गौरव कुमार रविवार को जनपर संभल के ग्राम चमरुआ में एक रिश्टेदार के यहां से बाइक पर सवार होकर घर वापस लोट रहा था बताया गया है कि जब वह थाना नकासा छेतर के संभल हसनपुर हाइवे पर ग्राम सिंगपुर साहनी पहुचा तो सामने से आ रही सांसद लिखी स्कॉर्पियो गारी ने उसकी मोटर साइकल में टकरमा दी जिससे डॉक्टर गॉरव गंभी रूप से घायल हो गया और उसने दम तोर दिया मेरा नाम कोशिंदर, मेरा भाई का नाम गॉरव कुमार, डॉक्टर गॉरव कुमार, रिनिवासी अल्लीपुर के रहने वाले थे हम और मेरे भाई जो है चमरुवाग गये थे, किसी रिस्तियारी मेर होंसा बाक्षी लोट रहे थे भीमनगर के लिए कमारो उनका मकान भीमनगर के लोट ते समय सांसत जव एक्सपार रही थी और उनकी गाड़ी न मेरे भाई की गाड़ी करेए, जो जगह बंगर छिलाइब गाड़ी दौनुहीं थाने से पात्युनitaire हैं नहीं गाड़ी उसलिस लिकार हमको करौनेय। हमें कोई सपलता पूर्वक नहीं पारी और पुलिस आई थि लेकिनैंने कोई भी किसी तरह का भी अन्यायो नहीं मिल लिया। देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर